हेलो फ्रेंड्स तो आज मेरे पास है सॉनाटा कंपनी की यह लेडीज बॉच जिसकी आज हम लोग अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं बेसिकली मैंने अपने एक फ्रेंड है उसको गिफ्ट करने के लिए खरीदी है यह एक्चुली टाटा का प्रोड़क्ट है तो यहां पर ब्रांटिंग वाली कोई इसउ है नहीं क्योंकि पहली बात तो कंपनी जो है सॉनाटा की कंपनी वह अच्छी मानए जाती और यह टाटा कंपनी की तरफ से है तो तो इसमें की quality तो अच्छी होगी अब हम लोग इसकी design के बारे में discuss करेंगे इसको खोल के देखते हैं कि यह किस तरीके से हमें देखने वाले यहां पर आपको company की सारी detail मिल जाती है कि गभी manufacturing जैसे यहां पर आप देख सकते हैं कि इसकी manufacturing date लिखी हुई है यहां पर company की detail दिया हुगा अगर आपको कोई issue होता और एक साल की warranty के साथ आता तो अगर आप किसी को gift करना चाहते है और आपको समझ में नहीं आ रहा है आपको को female friend है या आपकी sisters है उनको को gift करना है और समझ में नहीं आ रहा कि आपको प्या gift दें तो मेरे साब से यह काफी अच्छा gift ह सकता है तो इसको मैं open कर लेता हूं कि open करने को ह Choice कि यहां पर हमें ये मिलता है और इसके निचे आई से वरthis काड जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यह लगवग कworks के साथ आता ता तो जी हां यह देखिए शिंपल सा कोई खास पैकिंग नहीं है इसकी और यह आप इसका टैग लगा हुआ है जिसमें कुछ डीटेल दी हुई है तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है टाटा की ब्रांडिंग है यह आप जो सौनाटा जो कंपनी है उसकी ब्रांडिंग है और मैं इसको उपन कर का दिया और मैंने और साइड में लग दिया को और यह देखिए यह जो आपकी घड़ी है में इसको ऊपन कर देता हूं तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसका लुक है देखने में यह काफी प्यारी लगती है देखने में यह काफी प्यारी लगती है इसका डायल जो है जो आपको डिस्पिले है वो काफी अच्छी लगती है इसलिए मैंने इसको पर्षेस किया है जो गिफ्ट के लिए पर्फेक क्योंकि उपर एक polythene चड़ी हुई है एक परत चड़ी हुई है इसको मैं हटा देता हूँ तो मैं यह परत को हटा देता हूँ तो इसके कितना क्लियर ली है आप देख सकते हैं बिल्कुल डिजाइन इसकी बहुत अच्छी लगी मुझे हला कि यहां पर आगर बात करें तो यह थोड़ा सा जो इसका प्लास्टिक ऒाला वैल्ट है इसका पतला आएगा थोड़ा और मोटा होता ह lima s Kamer um so he did दुखानों में या फिर अंलानी स्टोर पे पड़ी रहती हैं तो बैटरी खराम नहों या बैटरी खेकल नहों। अब मैं इसको शुषकता हो इसको में निकल जाता है और इसको मैं करता हूं यह चालो हो मैच कर लेता हूं I think 2.25 मिनट इतना आसपास हो रहा है तो मैंने इसको टाइमिंग सेट कर लिए जो कि आप अपने हिसाब से कर सकते हैं अब आप देख सकते हैं कि घड़ी का जो डाइलर है वो काफी प्यारा लग रहा है देखने में घड़ी काफी प्यारी लग रही है और जब आप इसको गिफ्ट देंगे तो सामने वाला डेफिनिटली आपसे खुश हो जाएगा तो अगर आपकी कोई फ्रेंड है आपकी सिस्टर्स है या कोई रिलेटिव है जिसको आप गिफ्ट देना चाहते हैं बड़े पे हो या उनकी साधी पे हो जैसे कि मैंने अपने एक फ्रेंड है उसको गिफ्ट के लिए ही खरी दी है और अगर आप इसको ऑनलाइन पर्चेस करते हैं तो यहां पे आपको 30 days का रिटरन मिलता है अगर आपो मालिजय जिसके लिए अपने खरी दे उसको पसंद नहीं आती है तो इसको वापुस भी कर सकते हैं तो इसा को इस्यू है नहीं तो निचे डिस्क्रिशन इसकी लिंक दे दूँगा इसकी लिए पीस कर सकते हैं मुझे तो इसका design अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको purchase किया मैंने इसको एक ही बार में देखा था online purchase पर और मैंने एक ही बार में इसको purchase कर लिया इसके बार मुखज़ाद हमें मैंने options नहीं देखे थे क्योंकि मुझे पहली बार देखने पर ही मुझे पसंद आ गई थी तो मैंने इसको purchase कर लिया था अलाकि मैंने इसके reviews बगेरा भी देखे थे जो की काफी अच्छे थे और जैसे कि मेरे हाथ में घड़ी है तो इसकी design मुझे अच्छी लग रही है और देखते हैं अगर मेरे फ्रेंड को यह पसंद आती है तो अच्छी बात है बनना मैं इसको return भी कर सकता हूँ ऐसा कोई बात नहीं है अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कहा है तो subscribe कर लिजे क्योंकि हम ऐसे ही जो की daily use की चीज़े हैं मैं कोई खास unboxing नहीं करता हूँ कि particular एक फिल्ड में unboxing करता हूँ जो भी हम लोगों को रोजाना जहूरत परती है जो हमारे जहूरत की चीज़ें होती है उनकी unboxing करता यह अपने परपस के लिए खरिदता हूँ उसी की review या detail डालता हूँ जो मैंने कमपनी की तरफ से कोई बोल ही आता है जिसकी मैं unboxing करूँ मैं जो अपने personal purpose के लिए खरिदता हूँ तो मैं अपना personal experience share करता हूँ जो आपके लिए beneficial होगा तो यहाँ पर मैं किसी product की अच्छा ह यह बुरा ही नहीं करता है जो मुझे feel होता है कि हाँ यह product मैंने अपने लिए खरिदा है तो वही उसी को मैं recommend करता हूँ तो नीचे description में आपको इसकी link मिल जाएगी वहाँ पर जाके आप इसको purchase कर सकते हैं और कोई आपका कोई सुझाव है या कोई सिकायत है तो आप यूज के लिए purchase करता हूँ उसके बाद मुझे लगता है कि यह product अच्छे है तो उसकी review डाल देता हूँ जो product मुझे अच्छे नहीं लगते है मैं उसको या तो return कर देता हूँ या फिर मैं अपने यूज में रखता हूँ लेकिन उसकी unboxing वगएरा या फिर उसका review नहीं करत हूँ क्योंकि जो product मुझे ही अच्छे नहीं लगे मैं दूसरों को उसके लिए कैसे recommend कर सकता हूँ मिलते है next video पे thank you for watching